वेलकम गाइस, अभी हम लोग wattless current पर बात करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। इस चैप्टर के नोट्स वगैरह के लिए आप हमारे वेबसाइट www.physicsbymmanwar.com पर भी विजिट कर सकते हो। देखा जाए wattless current क्या होता है, जैसे कि एक ऐसा करंट जो किसी भी तरीके का वाट नहीं लेता हो, यानी कि पावर वगैरह डिसिपेट नहीं करता हो, किसी भी सर्किट में पावर खर्च नहीं करता है, डिसिपेट नहीं करता, वैसा करंट मेरा wattless current कहलाता है। जैसे आपको बतलाते हैं, आपको याद होगा फेजर डायग्राम आपने पढ़ा है ना। फेजर डायग्राम में यहाँ इधर होता है क्या, आई आर एम एस होता है कि नहीं, और याद होगा आपको इधर आता था कुछ ई आर एम एस, याद है, याद आ रहा है। अच्छा, इसके और इसके बीच का जो एंगल होता था ये होता था क्या, फाई होता था ना। अच्छा ठीक है, देखा जाए अगर कहते हैं आप पावर का फॉर्मूला क्या पढ़ते हो, पावर का फॉर्मूला पढ़ते हो E R M S I R M S cos phi, या I R M S E R M S cos phi बोलो, या E R M S I R M S cos phi बोलो, एक ही बात है। अच्छा ठीक है, पाँच गुना तीन गुना इतना या तीन गुना पाँच गुना इतना, एक ही बात है था। अच्छा अब आप देखो तो जैसे ये आई आर एम एस है ना, इसका अगर आप चाहो तो इसका अगर आप चाहो तो कंपोनेंट तोड़ सकते हो, इसका एक इधर और एक इधर। तो इसका एक कंपोनेंट इधर अगर तोड़े तो इसका इधर और एक इसके परपेंडिकुलर अगर ले ले, नहीं कोई भी चीज़ का आप कंपोनेंट तोड़ना जानते हो, जैसे अगर कोई फोर्स इधर लग रहा है तो इसका एक कंपोनेंट इधर, इसका एक इधर तोड़ सकते हो। इधर ये एफ है, जिधर एंगल होता है उधर एफ कॉस थीटा और दूसरे साइड एफ साइन थीटा, ये सब किए हो गए आप लोग ना। तो आई आर एम एस है तो इसका इधर कंपोनेंट कितना हो जाएगा, I R M S cos phi, और इसी का इधर कंपोनेंट कितना होगा, ये और ये परपेंडिकुलर होगा ना, तभी ना कंपोनेंट आप तोड़ सकते हो। क्या ये दोनों हम लोग परपेंडिकुलर इस तरीके से खींच सकते हैं ना, और इसी के बीच में ये क्या है आई आर एम एस, तो इसका एक कंपोनेंट उधर तोड़ दिया I R M S cos phi, और इसी का एक कंपोनेंट इधर कितना तोड़ेंगे, I R M S sine phi, ऐसे तोड़ सकते हैं ना। अच्छा ठीक है, तो आप देखो तो पावर बराबर क्या होता है, पावर बराबर जो है, पावर बराबर आ, ये E R M S I R M S cos phi, इन दोनों का गुना क्या आते हैं। जैसे आपको याद है फोर वर्क डन बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, जैसे कि अगर इसी ऑब्जेक्ट को यहाँ से यहाँ डिस्प्लेस करके लेके चले गए, इधर डिस्प्लेस किए, तो वर्क डन बराबर क्या होता है फार्मूला, फोर्स, इधर लगने वाला फोर्स, इधर लगने वाला फोर्स यानी कि एफ कॉस थीटा, आई इधर लगने वाला फोर्स इंटू क्या, इधर का डिस्प्लेसमेंट यानी कि एक्स, तब ना फॉर्मूला बनता है क्या, F X cos theta work done बराबर। इसी को आप लिख देते हो वर्क बराबर एफ डॉट एक्स, या फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट लिखते हैं ना। तो जिधर क्या बोलते हैं डिस्प्लेस हो रहा है उधर ही वाला फोर्स हम लोग को लेना होता है ना वर्क निकालते समय, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का गुना। उसी तरह से यहाँ पर देखो तो आप पावर करते हो तो क्या करते हो, ई आर एम एस और इधर क्या I R M S cos phi. इस I R M S का एक कंपोनेंट इधर बोला जा सकता है E R M S I R M S cos phi. ये I R M S cos phi क्या है, इसका कंपोनेंट इधर कॉस वाला ना, इसको और इसको मल्टीप्लाई किए तो हमारा पावर आ गया। तो पावर जब भी आप निकाल रहे हो तो पावर में देखो तो ये जो I R M S cos phi वाला टर्म है इसको कहेंगे क्या, ये कॉस वाला कंपोनेंट हो गया, ये एक तरह से कह सकते हैं इसको कंपोनेंट ऑफ क्या, क्या बोलते हैं I R M S, यानी कि करंट ना, कंपोनेंट ऑफ क्या, करंट, करंट का कंपोनेंट है ये आई कॉस फाई ना, तो वो हमारा पावर दे रहा है। तो ये जो I R M S cos phi है ना, ये है wattful current. Wattful current क्या हो गया, I R M S cos phi. लेकिन क्या बोलते हैं, इसी का एक कंपोनेंट इधर था I R M S cos phi, ये तो पावर में काम आ गया, लेकिन इसका एक कंपोनेंट जो इधर होगा I R M S sine phi, ये तो पावर में कोई रोल प्ले नहीं कर रहा है। पावर में तो ये और ये दोनों एक ही डायरेक्शन में, ये वाला दोनों मल्टीप्लाई हो जाता है ना, तब ना पावर आता है। पावर में इस I R M S sine phi का कोई काम नहीं है, तो ये तो क्या बोलते हैं डज नॉट डिसिपेट पावर, क्या डज नॉट डिसिपेट पावर ना, इसीलिए ऐसा भी लिख सकते हैं इसी को, क्या एक और डेफिनेशन लिखा सकते हैं कि the I R M S sine phi component, component of current is called क्या, is called wattless current, is called wattless current. ठीक है, ऐसा भी आप डिफाइन कर सकते हो। ठीक है, तो wattless current कौन सा हो गया, वो करंट का कंपोनेंट जो कि पावर में हिस्सा ना ले रहा हो, यानी कि कौन, I R M S cos phi. The current which does not participate in power dissipation is called wattless current. वो करंट जो कि पावर डिसिपेशन में हिस्सा नहीं लेता उसको wattless current कहते हैं, यानी कि वो किसी तरह का वाट नहीं लेता है। ठीक है, वो wattless current हो गया। इस तरीके से या तो ये डेफिनेशन भी लिख सकते हो आप या ये डेफिनेशन भी आप लिख सकते हो। और wattless current का मान क्या होता है, I R M S cos phi, या आई कॉस फाई भी आप लिख सकते हैं। इसी को आई, सॉरी, Wattless current क्या होता है? I R M S sine phi. तो इसको आप लिख सकते हो आई साइन फाई भी लिख सकते हो, है ना। अच्छा, और ये जो है मेरा इधर I R M S cos phi, ये, ये तो wattful current है, ये मेरा क्या है I R M S cos phi, I R M S cos phi, ये कैसा करंट है? Wattful current. ठीक है, ले लो स्क्रीनशॉट इसका। तो ये डेफिनेशन को लिख सकते हो आप। ठीक है, समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय। जाते जाते एक बार प्लीज़ जरूर देख लेना।